नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको सबसे पहले कुछ वीडियोस दिखाना चाहता हूं जो कि पोस्ट किया गया है Israel डिफेंस फोर्सेस के ट्विटर हैंडल से। ये कुछ ऐसे वीडियोस हैं शायद हम अपने देश के अंदर इमेजिन भी नहीं कर सकते हैं। यहां पर आप देख पाओगे ये बेसिकली क्या हो रहा है कि जो गाजा पट्टी है वहां से बहुत सारे रॉकेट्स लॉन्च किए जा रहे हैं Israel के अंदर। Israel भी रॉकेट लॉन्च कर रहा है, लेकिन यहां पर Israel ने यह वीडियो पोस्ट किया है कि किस तरह से जब गाजा पट्टी से रॉकेट लॉन्च किए जाते हैं तो उनका जो डिफेंस सिस्टम है वो हरकत में आ जाता है और वो उस रॉकेट को किल कर देता है। तो इसी प्रकार के आपको वीडियोस दिख रहे हैं। इसके अलावा भी मैं आपको दिखाता हूं इस तरह के कई सारे वीडियोस यहां पर जो Israel डिफेंस फोर्सेस हैं उनके द्वारा पोस्ट किया गया है, ये भी आप देख सकते हैं। यहां पर इस तरह से आपको कुछ देखने को मिलेगा। और I mean just imagine कि शायद हमारे देश में तो हम इस तरह की चीजें इमेजिन भी नहीं कर सकते, लेकिन यहां पर Israel में चीजें इस प्रकार से हमें देखने को मिल रही हैं। तो दोस्तों यहां पर जाहिर सी बात है कि एक सवाल आपके मन में लगातार आएगा कि इतने सारे जो रॉकेट्स लॉन्च किए जा रहे हैं Israel के ऊपर, तो Israel अपने आप को प्रोटेक्ट कैसे करता है? और इसका मेन कारण है वो है आपका iron dome. I am sure आपने इसके बारे में पहले सुना होगा। और बताया जा रहा है कि अभी तक ये जो करंट में यहां पर पूरा युद्ध जैसा छिड़ रखा है मिडिल ईस्ट में, Israel में स्पेशली, तो यहां पर आप कह सकते हो कि पांच सौ से ज्यादा रॉकेट्स ऑलरेडी लॉन्च किए जा चुके हैं Israel के ऊपर। तो ये, ये जो Iron Dome है वो किस तरह प्रोटेक्ट करता है, उसके पूरे सिस्टम को हम समझेंगे, क्रिटिसिज्म क्या है, फायदा क्या मिलता है, काफी कुछ आपको जानने को मिलेगा। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और जैसा कि आपको पता है यूपीएससी के एग्जाम्स आ रहे हैं, अगर आप अपनी प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप हमारे कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं हमारे ऐप को या फिर वेबसाइट विजिट कर सकते हो। इसकी जितनी जानकारी है डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। चलिए देखते हैं एग्जैक्टली यहां पर हो क्या रहा है। जब से वायलेंस स्टार्ट हुआ है, हंड्रेड्स ऑफ रॉकेट्स आप कह सकते हो कि गाजा पट्टी से यहां पर लॉन्च किया गया है। थोड़ा सा मैं मैप भी आपको दिखा देता हूं, ये Israel का मैप है। I am sure कि अभी तक आपने कई सारे जो मुद्दे हैं, वीडियोस हैं इससे रिलेटेड देख लिए होंगे, लेकिन यहां पर जो पूरी शुरुआत है, प्रॉब्लम्स की जड़ है, वो आपका जेरूसलम में हुआ। इसको देखते हुए जो गाजा पट्टी में पैलेस्टीनियंस रहते हैं उनको ये पसंद नहीं आया। स्पेशली जो मिलिटेंट्स हैं, ऐसा मानना है Israel का कि उन्होंने बहुत सारे रॉकेट्स, इनफैक्ट जो सबसे बड़ा शहर है इनका तेल अवीव, यहां पर भी लॉन्च कर दिया। बहुत सारे रॉकेट यहां पर लॉन्च किए गए। तो इसको एक तरह से प्रोटेक्शन दिया जा रहा है वहां के जो Iron Dome इंटरसेप्टर है उसके द्वारा। तो Israel में तो क्या होता है ना कि बहुत सारे सायरन्स वगैरह लगे हुए हैं जगह जगह पर, जब भी रॉकेट लॉन्च होता है और जब भी यहां पर ट्रैकिंग उसकी की जाती है तो उस एरिया में सायरन बजना स्टार्ट हो जाता है, जिसकी वजह से लोग पहले से ही सुरक्षित हो जाएं, सतर्क हो जाएं। तो चलिए देखते हैं एग्जैक्टली ये जो Iron Dome है ये, ये है क्या, ये करता क्या है। ये एक प्रकार का air defence system है। अब, अब मैं आपको एग्जांपल से बताऊं, जैसे कि भारत का आपने सुना होगा, हम एस फोर हंड्रेड खरीदना चाहते हैं। एस फोर हंड्रेड क्या है? बेसिकली रशिया से हम ले रहे हैं ताकि अगर एनिमी कंट्री से हमारे देश पर कोई भी रॉकेट लॉन्च होता है, कुछ भी अटैक किया जाता है, तो एस फोर हंड्रेड यहां पर एक्टिव हो जाएगा और उस रॉकेट को एक तरह से डिस्ट्रॉय कर देगा। इसी को कहा जाता है एयर डिफेंस सिस्टम। और ये वाला जो Iron Dome है ये भी वही एयर डिफेंस सिस्टम है जो कि डेवलप किया गया है, Israel की कंपनी है राफेल एडवांस्ड डिफेंस सिस्टम। अब इसको कंफ्यूज मत कर लेना राफेल एयरक्राफ्ट से, वो फ्रांस का फ्रांस का जो है वो एक अलग चीज है। यहां पर हम बात कर रहे हैं Israel के अंदर जो कंपनी है राफेल एडवांस डिफेंस सिस्टम, उनके द्वारा बनाया गया है। इनफैक्ट मैं आपको इसके बारे में बता दूं तो ये सरकारी कंपनी है, 1948 में बनाया गया था और काफी सारे इन्होंने रिसर्च एंड डेवलपमेंट करके बहुत सारी प्रकार की चीजें बनाई हैं। इनफैक्ट रिसेंटली आपने सुना होगा तेजस के अंदर हमने जो पाइथन 5 है उसको भी इसी से खरीद कर यहां पर लगाया है। तो ये जो राफेल एडवांस डिफेंस सिस्टम है इन्होंने इसको बिल्ड किया है, लेकिन टेक्निकल सपोर्ट और कई सारी चीजें जो फाइनेंशियल हो गया वो यूनाइटेड स्टेट्स के द्वारा प्रोवाइड की गई थी। सबसे पहले इसको कब लॉन्च किया गया Israel के अंदर प्रोटेक्शन के लिए? 10 साल पहले। जी हाँ, एग्जैक्टली 10 साल पहले 2011 में इसको लॉन्च किया गया था। और इसका जो मेन मकसद था वो यही था कि जो गाजा पट्टी है, यहां पर आ, मैंने आपको दिखाया गाजा से जो भी आपके रॉकेट्स आ रहे हैं उससे Israel को यहां पर प्रोटेक्शन मिल सके। लेकिन पहले क्या होता था ना, जब ये डिफेंस सिस्टम नहीं था तो Israel को बहुत दिक्कत होती थी। यहां पर जब भी कोई रॉकेट लॉन्च किया जा रहा है फिर उनको कुछ और करना पड़ता था, तो बहुत डेंजर होता था। लेकिन ये आने की वजह से यहां पर Israel को काफी हद तक एक तरह से आप कह सकते हो सहूलियत मिल गई है। तो एक तो ये आपका क्या करता है, जो शॉर्ट रेंज रॉकेट्स हैं उनको रोक देता है गाजा पट्टी से जो आ रहे हैं। इसके अलावा इसमें दो सेपरेट सिस्टम भी है, एक इसका कहा जाता है डेविड स्लिंग और दूसरा कहा जाता है एरो। ये क्या करता है, मीडियम और लॉन्ग रेंज के जो थ्रेट हैं जैसे कि ड्रोन हो गया, रॉकेट्स हो गया, मिसाइल्स हो गए, प्लेन्स हो गए, कई प्रकार की चीजों को ये शूट डाउन कर सकता है। नेक्स्ट आपके मन में एक और सवाल आ सकता है कि ये जो नाम है इसका Iron Dome क्यों रखा गया है। देखो Iron Dome इसलिए है, जैसा कि आप इस पिक्चर में देख सकते हो, सपोज यहां पर गाजा पट्टी है, ठीक है, यहां से कोई रॉकेट लॉन्च हो रहा है तो एक तरह से ये जो पूरा Israel का लैंड है उसको डोम शेप में आप इस तरह इमेजिन कर सकते हो। तो एक तरह से Iron Dome का मतलब हो गया कि ये जो पूरा डोम शेप है यहां पर इसको प्रोटेक्शन मिलती है, यहां पर जो लोग रह रहे हैं उनको प्रोटेक्शन मिलेगी। इसी प्रकार से इसका नाम यहां पर रखा गया। इसमें इंटरेस्टिंग चीज याद रखिएगा कि जब भी कोई रॉकेट लॉन्च हो रहा है, जैसा कि आप देख रहे हो गाजा से ये रॉकेट लॉन्च हो रहा है, तो यहां पर Israel में इस तरह के जो Iron Dome के डिफेंस सिस्टम है वो लगे हुए हैं, जैसे कि आप नीचे देख सकते हो। और ये इसको वर्टिकली यहां पर किल करता है। जैसे ही इसको पता चलता है यहां पर रडार डिटेक्शन यूनिट लगा हुआ है, रडार डिटेक्ट करेगा कि क्या यहां पर रॉकेट लॉन्च हुआ है। फिर यहां पर बैटल मैनेजमेंट कंट्रोल सिस्टम होता है, लोग रहते हैं उसको ट्रैक करते रहते हैं। फिर यहां पर होता है मिसाइल फायरिंग यूनिट, इस तरह का यूनिट होता है। और ये जो यूनिट है मैं आपको बता दूं कि मोबाइल भी होता है, मतलब एक जगह से दूसरे जगह जा सकता है, और कई सारे यूनिट होते हैं जो फिक्स्ड होते हैं कुछ जगह पर, ठीक है। तो ये क्या करते हैं कि यहां से जो रॉकेट है उसको लॉन्च करते हैं ताकि इसको यहां पर डिस्ट्रॉय किया जा सके। और यहां पर आप देख भी सकते हो कि ये है आपका Iron Dome और ये वर्टिकल तरीके से यहां पर लॉन्च किया जाता है। और इसकी अगर हम टेक्नोलॉजी की बात करें तो याद रखिएगा रडार सिस्टम पर बेस्ड होता है। जहां पर जो मैंने बताया ना रडार डिटेक्शन यूनिट, इसके माध्यम से ये होता है और वर्टिकली लॉन्च किया जाता है। इसके अलावा मैं आपको बताऊं जैसे ही होता है आपका एक्सप्लोजन और जो सायरन्स हैं वो उस पर्टिकुलर एरिया में सुनाई देते हैं। जैसा कि आप देख सकते हो इस तरह का एक्सप्लोजन यहां पर बहुत सारे आपको देखने को मिलेंगे, मैंने आपको शुरुआत में वीडियो में भी दिखाया। और यहां पर सायरन जो है वो ग्राउंड पर बच जाता है, ये एक इंपॉर्टेंट चीज है।
लेकिन इसमें मैं आपको एक और इंटरेस्टिंग चीज बताता हूं। ऐसा नहीं है कि सपोज यहां पर, अ, 100 रॉकेट लॉन्च किए गए गाजा पट्टी से, ठीक है, तो क्या इसका मतलब ये हुआ कि ये जो Iron Dome है वो 100 इस तरह का इंटरसेप्ट करके उसको किल करेगा? नहीं, ऐसा नहीं होता है। ये जो Iron Dome का सिस्टम है ये बेसिकली देखता ये है कि क्या वो जो रॉकेट है क्या उससे Israel को कोई खतरा है, क्या Israel के कोई इंफ्रास्ट्रक्चर को खतरा है, या फिर जो पॉपुलेटेड रीजन है क्या वो वहां पर गिरेगा। अगर ऐसा है तब तो ये लॉन्च कर देता है उसको डिस्ट्रॉय करने के लिए। लेकिन अगर ऐसा लगता है कि वो रॉकेट किसी सिंपली बैरन लैंड पर जाकर गिर जाएगा, मतलब उससे कोई नुकसान नहीं होगा, तो उसको फिर कुछ नहीं किया जाता, वो अपना ऑटोमेटिकली जाकर यहां पर गिर जाता है। तो इस तरह से इनका वर्क करता है, जो कि काफी बेहतरीन तरीके से इन्होंने पूरा सिस्टम को है जो है डेवलप किया है। लेकिन यहां पर आपके मन में क्वेश्चन आएगा कि इसको बनाए हुए 10 साल हो गए और 10 साल में तो आपको पता है टेक्नोलॉजी काफी चेंज हो जाती है, लेकिन क्या इन्होंने कुछ इसमें टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट किया है, चेंज किया है? देखिए, ऐसा बताया जाता है कि जो इसका हार्डवेयर है, ये जो मैंने आपको पूरा डिफेंस ये बताया, हार्डवेयर जो है वो अभी तक सेम है, उसमें कोई चेंज नहीं हुआ है। लेकिन इसका जो सॉफ्टवेयर है उसके अंदर लगातार चेंजेस किए जाते हैं ताकि इसको और ज्यादा कैपेबल बनाए। सॉफ्टवेयर क्यों? ताकि डिटेक्शन वगैरह करने में आसानी हो। और इसके अलावा जो एक्सपर्ट्स हैं उनका तो ये कहना है कि ये काउंटर क्रूज जो मिसाइल्स वगैरह लॉन्च करते हैं उसको तो किल करता ही है, लेकिन इसके अंदर कैपेबिलिटी ऐसी है कि फ्यूचर में भी कोई थ्रेट आएगा, जो कि अभी तक कोई थ्रेट नहीं है, लेकिन फ्यूचर में भी कुछ ऐसा थ्रेट होता है तो उसको भी डिस्ट्रॉय करने की ताकत रखता है ये। लेकिन इसके साथ साथ मैं आपको बताऊं, कई सारे क्रिटिसिज्म भी इसको लेकर होते हैं। बेसिकली क्रिटिसिज्म इसलिए होता है कि ये जो Iron Dome का सिस्टम है वो आपका कॉन्फ्लिक्ट को और ज्यादा लंबा खींच देता है, वो और ज्यादा बढ़ा देता है फंडामेंटली। ऐसा यहां पर कई सारे एक्सपर्ट्स का मानना है। उनका यह कहना है कि ये अच्छा करने के बजाय बहुत ज्यादा हार्म करता है। क्यों करता है? बेसिकली उनका कहना है कि जो हमास है, जो, जो आपका मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन है गाजा पट्टी में, उसको अब लगता है कि हम कितना भी रॉकेट लॉन्च करेंगे तो उनका जो डिटेक्टर है वो आराम से उसको डिस्ट्रॉय कर देगा, तो Israel को बहुत नुकसान नहीं होगा, तो वो हम पर अटैक नहीं करेंगे। मतलब कि एक तरह से आप यूं समझो कि हमास जो है उसको लगता है कि अब शायद हम लॉन्च करते ही रहेंगे, मतलब कि ये, ये वॉर को एक तरह से बढ़ा देता है, एक प्रकार से आप यूं कह सकते हो। तो ये थोड़ा सा क्रिटिसिज्म भी होता है लेकर। अब I don't know कितना जस्टिफाइड है क्रिटिसिज्म नहीं है, वो एक अलग बात है, आप बता सकते हो कमेंट सेक्शन में। लेकिन नेक्स्ट अब हम समझते हैं कि ये सक्सेसफुल कितना है। मतलब आपके मन में क्वेश्चन आएगा ना कि मान लो सपोज 100 रॉकेट लॉन्च किए, क्या ये जो सिस्टम है वो 100 के 100 रॉकेट्स को कर सकता है किल? देखिए, इसकी भी हर एक सिस्टम की क्षमता होती है, आप कोई भी ऐसा सिस्टम नहीं बना सकते जो कि अनलिमिटेड तरीके से और फुल प्रोटेक्शन 100% दे सके। लेकिन यहां पर जो कंपनीज हैं, जो इजरायली ऑफिशियल्स हैं, उनका कहना है कि 90% सक्सेस रेट हमें यहां पर देखने को मिलता है, मतलब 90% तक जो रॉकेट्स हैं वो इसको डिस्ट्रॉय कर सकता है। और यहां पर आप देख सकते हो ट्यूसडे को जो इजरायली मिलिट्री है उन्होंने कहा कि अगेन जितने भी रॉकेट्स लॉन्च किए गए थे गाजा पट्टी से वो 90% को उसने डिस्ट्रॉय कर दिया था, और अभी तक करीब 500 से ज्यादा जो है मिसाइल्स गाजा से लॉन्च किए जा चुके हैं, ऐसा उनके मिलिट्री ऑफिशियल्स का बयान आया है, ठीक है। और यहां पर एक और चीज, बेनिफिट इसका क्या, देखिए कई सारे बेनिफिट्स हैं। Iron Dome एक तरह से मैंने आपको बताया कि उनकी जो लाइफ है Israel के अंदर कई सारे लोगों की चेंज कर दी है, क्योंकि पहले क्या होता था, बहुत ज्यादा खतरा होता था कि अगर रॉकेट लॉन्च हो रहा है, आप जस्ट इमेजिन तो करो, आप आपने वीडियो देखा कि अगर इतने सारे रॉकेट लॉन्च हो रहे हैं और रात में आप देख रहे हो, मतलब क्या होगा उस समय, मतलब आप डर के भागोगे। लेकिन एक तरह से प्रोटेक्शन है, उनको पता है नीचे से वो देख रहे होते हैं, वीडियो रिकॉर्ड कर रहे होते हैं, उनको आराम से पता है कि हमारा जो डिफेंस सिस्टम है वो वर्क करेगा और उसको डिस्ट्रॉय कर देगा, और इस तरह से वो थोड़ा सुरक्षित होते हैं। इसके अलावा यहाँ पर कई सारे जो एक्सपर्ट्स हैं वो भी ये भी कहते हैं कि Iron Dome आने की वजह से जो पहले क्या होता था, ट्रूप्स को हमको भेजना पड़ता था 2008 में, 2009 में जिस तरह से भेजा गया था गाजा पट्टी के अंदर ट्रूप्स को, अब वो भेजने की आवश्यकता नहीं होती, यहीं से हम चीजों को डिस्ट्रॉय कर देते हैं। और इसके अलावा ये सिस्टम भी काफी सस्ता बताया जाता है। यहाँ पर जो थ्रेट है ह्यूमन लाइफ को, इंफ्रास्ट्रक्चर को, वो भी कम हो जाती है इसकी वजह से। इनफैक्ट मैं आपको बताऊं, खुद यूएस की आर्मी ने यहाँ पर दो बैटरीज जो है इस तरह के सिस्टम को खरीद रखा है, मतलब यूएस ने भी खरीद रखा है। आपका क्या सोचना है, क्या भारत को भी ये सिस्टम लेना चाहिए? क्या भारत को इतने बड़े सिस्टम की, इस तरह के सिस्टम की आवश्यकता है? Please let me know in the comment section. बताइए। होप कि इस वीडियो के माध्यम से आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा कि किस तरह से Israel जो है वो अपने आप को प्रोटेक्ट कर रहा होता है जब भी कोई अटैक किया जाता है। जाने से पहले मैं आपके लिए एक बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन लेकर आया हूं। क्या आपको पता है कि विश्व के अंदर एक पर्टिकुलर ज्योग्राफिकल एरिया है जिसको न्यूक्लियर वेपन फ्री जोन बनाया गया? मतलब ये पहला न्यूक्लियर वेपन फ्री जोन बनाया गया था कि उस रीजन के अंदर किसी भी कंट्री के पास न्यूक्लियर वेपन नहीं होगा, ठीक है। तो कौन सा एरिया है वो? क्या अफ्रीका है पूरा, एंटार्क्टिका है, लैटिन अमेरिका है, या फिर साउथ ईस्ट एशिया है? इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो आपको मिलेगा ही। अगर आप वहां पर नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं, स्टोरीज के फॉर्म में आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, study iq ऐप पर जा सकते हैं। आई होप की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.